अधार कार्ड जो देश पे रहने वाले हर एक शक्ष के लिए बहुत जुरूरी है वो चाहे बड़ा हो या फिर एक दिन का छोटा बच्चा पहले जहां अधार कार्ड बनाने के लिए लोगों को इधर उधर चक्कर लगाने पड़ते थे वो भी छोटे बच्चों के साथ जिस कारण उन्हें काफी परशानी का सामना भी करना पड़ता था वहीं पठान कोट में अधार कार्ड बनाना पहले से काफी ज्यादा असान हो गया है यह देखने को मिल रहा है पठान कोट के सरकारी हास्पिटल में जहां हास्पिटल में पैदा हुए नव बच्चों के अधार कार्ड बनाने शुरू हो गए हरोज नव जन में बच्चे के अधार हास्पिटल की और से बनाये जा रहे हैं और जब तक मा और बच्चे को हॉस्पिटल से चुट्टी मिलती है तब तक अधार काट भी बनकर त्यार हो जाता है जो एक बढ़िया प्रयास थाविद ह इस बारे में जानकारी देते हुए SMO पठानकोट ने बताया कि अब सरकारी हास्पिटल में एक दिन के बच्चे का भी अधारकार्ड बनाया जा रहा है और जब तक उन्हें हास्पिटल से छुटी मिलती है तब तक अधारकार्ड भी बनकर आ जाता है यही नहीं जो छोटे ब जिड़ा सिवल हॉस्पिटल पठानकोट दे विच अधार बनाना शिरू कर दिता है जिदे विच के साड़े जिनने भी बच्चे जनम लेंदेने उनना सारां दासी अथो डिस्चार्ज तो पहला ही असी उनना दारकार्ड बना देना तांकि उननों बाच कोई पॉब्लम न होगे इसने सिर्फ पेरेंट से विच्चों दे किसे वी एक पेरेंट दे सानु अधार काद दी जरूरत हुं दी है इस तो इलावा अगर सानु जरूरत होएगी इते जीरो तो फाइव यह से अधर बच्चे आंदे दूसरे बख्की बच्चे जिते होड़ भी जैसे उननों साफ करते हैं पठान कोट से जदिन्दा ठाकुर की रिपोर्ट न्यूजटी नाइन सब्सक्राइब करें न्यूजटी नाइन चैनल को और बेल आइकन दबाना ना बूले सबसे तेज सबसे पहले खबरे देखने के लिए धन्यवाद करते हैं